नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। और आज के इस नए वीडियो में आप सभी छात्र छात्राओं को फिर से एक नई अपडेट बताना चाहेंगे। दोस्तों, मध्य प्रदेश में एमपी बोर्ड कक्षा दसवीं कक्षा बारहवीं का जो रिजल्ट है सत्र 2024 का, वो जारी हो चुका है। और जो भी छात्र छात्राएं इस रिजल्ट में फेल हो चुके हैं वो निराश ना हो, उन्हें Ruk Jana Nahi योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ कर दिए गए हैं। वो अपना इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करने के बाद, एग्जाम देने के बाद अपना नेक्स्ट कक्षा में प्रवेश ले सकते हैं। तो यहाँ पे Ruk Jana Nahi योजना के अंतर्गत आप जो है ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं, इसकी स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हम यहाँ पे बताने वाले हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं इसके जो आवेदन है वो प्रारंभ हो चुके हैं। हम जो है मुख्य पोर्टल ओपन करते हैं, जो कि यहाँ पे मध्य प्रदेश राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड का जो पोर्टल है इसे ओपन करते हैं। इसकी डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी, या फिर आप डायरेक्ट गूगल पर टाइप करेंगे M P S O S, तो यहाँ पे आपको जो है मुख्य वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप अपना आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Ruk Jana Nahi योजना का ऑप्शन दिया गया है। इस योजना के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ऑप्शन जो है चालू हो चुका है, लिंक आ चुकी है। तो यहाँ पे Ruk Jana Nahi Yojana R J N Y June 2024 examination application form, जिसकी जो फॉर्म भरने की डेट है वो 25/4/2024 से 5/5/2024 तक चलने वाली है। यानी 25 अप्रैल से आवेदन प्रारंभ हो चुके हैं और 5 मई तक आप जो है इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें केवल वही छात्र आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने सत्र 2024 में परीक्षा दी थी, कक्षा दसवीं कक्षा बारहवीं की, और वो दो या दो से अधिक सब्जेक्ट में फेल हुए हैं, वो यहाँ पे अपना ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो आइए हम बताते हैं आपको स्टेप बाय स्टेप आवेदन कैसे करना है। और अगर आप आवेदन नहीं कर पाते हैं तो आप किसी भी एमपी ऑनलाइन का कियोस्क पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिंक ओपन हो चुका है। हम इस लिंक को ओपन करते हैं। आपको डेट का जो है विशेष ध्यान देना है, 5 मई तक आप इसका आवेदन कर पाएंगे और 20 मई के लगभग इसका जो है एग्जाम होने वाला है। तो आपके जो एग्जाम है नेक्स्ट मंथ में ही यहाँ पे हो जाएंगे। तो इसके लिए आप जल्दी से जल्दी आवेदन कर दें और आपके कोई दोस्त या मित्र हों तो उन्हें भी ये जानकारी बता दें ताकि वो यहाँ पे रुके नहीं, उनका जो है नेक्स्ट प्रोसेस में आवेदन चलता रहे और नेक्स्ट, नेक्स्ट जो कक्षा है उसमें प्रवेश वो ले सकें। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको जो कक्षा दसवीं कक्षा बारहवीं का जो रोल नंबर था वो रोल नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे अगर आपके पास बीपीएल कार्ड है, यानी आपके पास जो गरीबी रेखा का परमिट है वो अगर है आपके पास, तो आप इस पर यस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर नहीं है तो आप इसे नो कर सकते हैं। इसमें आपको थोड़ा फीस में डिफरेंस होगा, यानी आप अगर बीपीएल लगाते हैं तो फीस कम लगेगी और बीपीएल नहीं लगाते हैं तो फीस आपकी ज़्यादा लगेगी। अगर आप किसी भी प्रकार से 40% से अधिक विकलांग हैं तो यस करें, नहीं है तो हम यहाँ पे नो कर देते हैं। अगर ये डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पे यस करते हैं तो आपको ये डॉक्यूमेंट्स एग्जाम के समय देने होंगे, वहां पर ले जाना होगा। तो अगर हैं तो, तो ही आप यहाँ पे लगाएं, अन्यथा ना लगाएं।
तो यहाँ पे हम सबसे पहले रोल नंबर फिल करते हैं, ये जानकारी फिल कर लेते हैं। ये डॉक्यूमेंट्स आप जैसे ही एग्जाम देने जाएंगे वहाँ पे आपको जमा करने होंगे, सबमिट करने होंगे। और यहाँ पे आपको ये कैप्चा कोड लिखना है तो कैप्चा कोड लिखेंगे, सर्च बटन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं इसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर हमने जो है स्टूडेंट का इंफॉर्मेशन खोल लिया है। यहाँ पे आपको पूरी जानकारी चेक कर लेनी है। ये जानकारी आपकी है तो आपको नीचे चढ़ना है। यहाँ पे आपको विशेष ध्यान देना है, आपको यहाँ पे रिजल्ट दिया जाएगा। यहाँ पे आप जिस भी सब्जेक्ट में फेल हैं, यानी यहाँ पे फेल लिखा हुआ है, जैसे कि इनका दो सब्जेक्ट में फेल लिखा हुआ है तो इनका दो सब्जेक्ट का फॉर्म फिल होगा और यहाँ पे दोनों सब्जेक्ट का इनको एग्जाम देना होगा। जो सब्जेक्ट में आप पास हैं उसका एग्जाम आपको नहीं देना है। जिस सब्जेक्ट में आप फेल होंगे केवल वही सब्जेक्ट के एग्जाम आपके होंगे और यहाँ पे जिस भी सब्जेक्ट में फेल लिखा हुआ है उसी सब्जेक्ट का आपको पेपर देना होगा। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है, इनका दो सब्जेक्ट है तो दो सब्जेक्ट का इनका पेपर होगा और इन्हें कितना शुल्क लगने वाला है तो आप देख सकते हैं दो सब्जेक्ट के लिए नौ सौ साठ रुपये और पच्चीस रुपये यहाँ पे पोर्टल शुल्क है, यानी नौ सौ पचासी रुपये का शुल्क इन्हें भुगतान करना है। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, मोबाइल नंबर आपको सही लिखना है। जो भी आपका मोबाइल नंबर है वही मोबाइल नंबर यहाँ पे आप फिल करेंगे। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे आपसे जो जानकारी पूछी जाती है वो जानकारी आपको यहाँ पे पढ़ लेनी है, पूरी चेक कर लेनी है। इसके बाद यहाँ पे इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। मोबाइल नंबर आपका सही होना अनिवार्य है। इसके बाद ये इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आप सबमिट बटन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा आप पेमेंट के लिए, और आपको केवल पेमेंट करना है। अगर आप एमपी ऑनलाइन कियोस्क संचालक हैं तो कियोस्क के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, और अगर आप जो है UPI, net banking, credit card आदि से पेमेंट करना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन आपको वहां पे मिल जाएंगे। तो जैसे ही आप यहां पे सबमिट करेंगे तो आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक कियोस्क का ऑप्शन मिलेगा और एक जो है सिटीजन का ऑप्शन मिलेगा। तो अगर आप कियोस्क संचालक हैं तो कियोस्क के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर आप सिटीजन से पोर्टल से पेमेंट करना चाहते हैं तो सिटीजन के ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना net banking, credit card, debit card, UPI जिस भी हिसाब से पेमेंट करना चाहें उस हिसाब से पेमेंट कर सकते हैं। अभी इस स्टूडेंट का जो है इंफॉर्मेशन लॉक नहीं करना है, इसलिए हम यहाँ पे फॉर्म सबमिट नहीं कर रहे हैं। हम आपको नेक्स्ट प्रोसेस में जो है पूरा जानकारी बता देते हैं कि सबमिट के बाद डायरेक्ट आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद आपकी कोई प्रोसेस नहीं होगी, आपको रिसिप्ट जो है मिलेगी वो रख लेना। इसके बाद जैसे ही इसका एडमिट कार्ड जारी होगा, आप एडमिट कार्ड प्रिंट करने के बाद एग्जाम देंगे और एग्जाम में तैयारी के लिए इसमें आपको जो है बुक्स मिल जाएंगी, वो बुक्स भी आप यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। यानी आप इसके लिए हम अलग से भी वीडियो दे देंगे ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओपन स्कूल के लिए जो यहाँ पे बुक है वो यहाँ पे दी गई है। तो इस यहाँ पे जो बुक दी गई है इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आने वाली सभी प्रकार की जो जानकारी है हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते रहें। और भी जो आपके आसपास के जो मित्र हैं जिन तक जिन तक ये जानकारी नहीं पहुंच पाती है आप उन्हें बताएं, क्योंकि उनका जो साल है वो बच जाए और वो एग्जाम देने के बाद अपना जो नेक्स्ट ईयर में प्रवेश ले सकें।